आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप कैसे अपनी फाइल को फोल्डर को या आपने किसी भी टाइप के डोकुमेंट है जैसे फोटो है या आपका किसी तरह का रेजर्ट है आप उसको किसी को भी PDF भेजना चाहते हैं तो किस एप्लिकेशन की मदद से आप आप सिर्फ दो स्टेप को फॉल्व करके आसानी से PDF करके से शेयर कर सकते हैं और डायरेक्ट वहीं से आप इसे शेयर भी कर सकते हैं तो चलिए बीना किसी देरी के हम शुरू करते हैं तो प्लेइश्टोर से हम एक एप्लिकेशन डाउंड लोड करेंगे जिसका नाम है इमे यहां पर दोस्तों दो आइकन बना हुआ है गयलरी का एक फॉलडर का यहां से आप क्या करेंगे गयलरी वाले आप्शन क्लिक करेंगे तो यहां से आप message से इसे हम पीडियेफ मैं से अगण चाते हैं तो आप यहां इक कैम्लेपक कृलिक कर देंगे तो हमारा camera open हो चाहेगा otherwise अगर आप अपने gallery से लेना चाहते हैं तो gallery से ले सकते हैं उसके लिए आप कहीं से भी यहां से photo को choose कर सकते हैं चलिए हम यहां पे एक document ले लेते हैं जैसे कि मेरे पास यहां पे यह दो एक photo है और एक आधार card है तो हम सबसे पहले अधार को अधार card की मेने एक photo ली है उसको हम क्या करते हैं कि हम PDF में convert करते हैं तो हम यहां convert to PDF लिखा हुआ है जैसे ही इस पर click कर देते हैं और यहां पे हमसे यह पूश्टा है कि margins करना है यहां पर कोई setting करना है या नहीं तो हम यहां पर कोई setting नहीं करते हैं और image को compress भी नहीं करेंगे और हम direct okay कर लेते हैं ओके करने के बाद यह देखी दोस्तों ओके करने के बाद दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं कि यह done हो चुका है और done होकर आपके सामने अगया है अब हम यहां पर तीन option दिया हुआ है शेयर का open का close करका close का दिया हुआ है sorry हम क्या करेंगे यहां पर अगर आप इसे गैलरी में save करना चाहते हैं तो आप direct अपने save to drive में कर लिजे या किसी को Gmail से share करना चाहते है WhatsApp पे share करना चाहते हैं आप इसे easily share कर सकते हैं इस तरह से आप इसे देखना चाहते हैं तो आप इसे open करके देख सकते हैं इस तरह से आप गैलरी में अगर save करना चाहते हैं तो यहां पर last में जो icon दिया हुआ है यहां क्लिक करेंगे और सेव करने के बाद आप इसे सेव पे क्लिक कर देंगे तो आसानी से ये सेव हो जाएगा इस तरह से आप किसी भी डॉकुमेंट को आप चाहते हैं फिर से करना तो आप फिर से वे बैक आने के बाद फोटो आप सेलेक्ट करेंगे फोको 16 करने के बाद दोस्तों यहां पर आप आदार करण करेंगे और आपका PDF में चेंज हो चुका Kit आप इसे चाहें तो यहां पे 3Dot करके आप इसे send कर सकते हैं इस तरह से आप अपने document को PDF फाइल में change कर सकते हैं convert कर सकते हैं आसानी से और कहीं भी access कर सकते हैं So guys वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like करें अपने friend के साथ share करें अगर मन में कोई भी doubt है तो आप उसे comment करके पूछ सकते हैं मिलें के next topic पर next video के साथ तब तक लिए धन्यवाद